नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हम लोग लांबिक आव्यूह, एकिक आव्यूह, यूनिटरी मैट्रिक्स, इन सबका क्या देखने वाले हैं, प्रमेय देखने वाले हैं। हर्मिटीय आव्यूह। तो देखिए इन सबका थ्योरम है ना किस तरीके से है, आइए देखते हैं प्यारे बच्चों, है ना, आज की क्लास में देखें, है ना। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि एकिक आव्यूह, वर्गसम आव्यूह, अंतर्वलनी आव्यूह क्या होता है। मैंने इसके पहले वीडियो लेक्चर में आपको हर्मिटी और विषम हर्मिटी आव्यूह के बारे में बताया था। हर्मिटी आव्यूह क्या होता है? ए स्टार। अब देखो स्टार किसको कहते हैं? परावर्ती संयुग्मी। हम उसको परिवर्त भी करते हैं और उसका संयुग्मी भी लेते हैं, हम उसी को स्टार कहते हैं। ए स्टार इज इक्वल कितना हो? ए, तो वह हर्मिटी होता है, और A star is equal minus A तो वह विषम हर्मिटी होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो चलिए आइए देखें एकिक आव्यूह, यूनिटरी मैट्रिक्स। अब देखो एक वर्ग आव्यूह ए यूनिटरी मैट्रिक्स एकिक आव्यूह कहलाता है। कब कहलाता है? यदि ए स्टार, ए स्टार और ए दोनों का गुणन किया जाए तो हमको क्या मिलना चाहिए? आई मिलना चाहिए। ए स्टार, ये देखिएगा ए स्टार का मतलब तो जानते हैं ना, परिवर्ती, ये संयुग्मी हो गया और इसका परिवर्ती। तो इनमें हम यदि ए का गुना करें तो हमको क्या मिलना चाहिए? आई मिलना चाहिए। वैसी ही वर्ग सम आव्यूह आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स, एक वर्गावयव ए वर्गसम कहलाता है, एक वर्गावयव ए वर्गसम कहलाता है यदि ए स्क्वायर इज इक्वल क्या हो? ए, यानी ए और ए का गुणन करें तो वह हमको क्या मिले? ए मिले। अंतर्वलनी आव्यूह इनवॉल्यूटरी मैट्रिक्स, एक वर्गावयव अंतर्वलनी आर इनवॉल्यूटरी मैट्रिक्स है ना कहलाता है यदि A square is equal I. तो बच्चों हम इन्हीं से रिलेटेड आज थ्योरम देखने वाले हैं। ये देखिएगा आपको स्टेटमेंट दिया है, क्या दिया है स्टेटमेंट? देखो, किसी हर्मिटी आव्यूह के आइगेन या अभिलाक्षणिक मान वास्तविक होते हैं, ये दिया है। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं, चलो हर्मिटी आव्यूह के बारे में बात कर लेते हैं। मान लो ए हर्मिटी आव्यूह है, ये देखिएगा हर्मिटी आव्यूह है, अर्थात इसको हम क्या राइट करेंगे प्यारे बच्चों? ए स्टार इज इक्वल कितना है? ए। इसको आप इक्वेशन ले लो। अब इनमें हम लेकर के चलते हैं, मान लो लेमडा आव्यूह ए का, आव्यूह ए का आइगेन मान है तथा एक्स लेमडा के संगत आइगन सदिश है, तब आप क्या राइट करते हो परिभाषा से, A X is equal lambda X. यह हो गया समीकरण नंबर कितना, एक। अब हम इस समीकरण एक के दोनों पक्षों में क्या करेंगे, एक्स स्टार का गुना करेंगे। सॉरी, ये समीकरण एक हो गया, समीकरण नंबर दो कर दो बच्चों। समीकरण दो के, समीकरण दो के दोनों पक्षों में क्या करेंगे बच्चों, एक्स स्टार, ये देखिए एक एक्स स्टार का पूर्व गुणन, मतलब पहले गुना करेंगे, पूर्व गुणन करने पर, चलो करते हैं। तो पूर्व गुणन करेंगे, ये देखिएगा है ना, हमें यहां पर क्या सिद्ध करना है, आइगेन मान क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं, ये हमको बताना है। तो यहां पर हमने क्या किया, एक्स स्टार का पूर्व गुणन किया तो X star A X is equal X star lambda X होगा, बिल्कुल होगा। क्या करोगे यहां पर, इसका पहले आप गुना कर दो, ए एक्स इज इक्वल, यहां भी हम क्या करते हैं एक्स स्टार और लेमडा और इधर हो गया एक्स। अब इसके बाद दोनों पक्षों का, इसको समीकरण नंबर दो मान लो, समीकरण, समीकरण दो के दोनों पक्षों में क्या कीजिएगा, स्टार लगाना है, तो इसको बोलते हैं परि-, परावर्ती संयुग्मी, परावर्ती संयुग्मी लेने पर, है ना, दोनों पक्षों में परावर्ती संयुग्मी लेंगे तो क्या लगाएंगे भाई, एक्स है स्टार ए एक्स और पूरे का स्टार लगाना होगा। ये देखो यहां भी हम लोग क्या करेंगे, एक्स स्टार है, लेमडा एक्स है और ये पूरे का स्टार लगा देंगे। तो बच्चों आपको ये रूल मालूम होगा, स्टार हो चाहे इनवर्स हो, यदि ए बी का स्टार है तो उल्टे क्रम में होता है ये बी स्टार ए स्टार, ठीक है, है ना, इसको बोलते हैं उत्क्रमणीयता, उत्क्रमणीयता, ठीक है, यानी ए बी का inverse is equal B inverse A inverse, वैसी ए बी का star is equal B star A star होता है प्यारे बच्चों। चलो इसको देखो तो आपने उल्टा में करेंगे तो पहले एक्स का राइट करो, एक्स स्टार हुआ, फिर ए को राइट करो, ए स्टार हो गया, फिर इस एक्स स्टार का स्टार हो जाएगा, ये ये एक्स स्टार का स्टार हो गया प्यारे बच्चों। इज इक्वल, यहां भी उल्टे क्रम में करो, पहले हमने एक्स स्टार लिया, फिर लेमडा स्टार लिया, फिर एक्स यहां पर स्टार का आपने क्या लिया, स्टार। तो यहां पर याद रखिएगा बच्चों, ए स्टार या सॉरी एक्स स्टार का स्टार वापस क्या होता है, एक्स होता है। तो हमने यहां पर ये देखो X star A star X is equal X star lambda star और ये हो जाएगा कितना, एक्स। अब समीकरण एक देखिएगा, आपके पास समीकरण एक ए स्टार है ना, ये समीकरण नंबर कितना है, दो है बच्चों, इसको आप मान लो तीन, समीकरण तीन के है ना कीजिएगा। समीकरण एक में ए स्टार इज इक्वल ए है, है ना, तो समीकरण एक से यहां पर रखेंगे, समीकरण एक से ए स्टार का मान रखिएगा बच्चों, तो क्या आएगा भाई, आपके पास आएगा एक्स स्टार, फिर आएगा ए, ए स्टार को, ए स्टार को ए रखे ना आप, ये देखिएगा, फिर क्या आएगा X is equal X star, ध्यान दीजिएगा, और लेमडा स्टार को हम लेमडा बार राइट कर सकते हैं और ये आ जाएगा एक्स। कैसे राइट करोगे, लेमडा स्टार है बच्चों, अब लेमडा का बार करो, ट्रांसपोज, ट्रांसपोज करो, तो चलो लेमडा यदि कॉम्प्लेक्स है तो बार तो लग जाएगा, लेकिन क्या ट्रांसपोज होगा, क्या नहीं होगा, वो तो एक ही एलिमेंट है, कहां होगा, वही इसका वही आएगा। अब ये बन गया समीकरण नंबर कितना, चार। अब देखो समीकरण तीन देखिए और समीकरण चार देखिएगा, दोनों के एक साइड बराबर है। समीकरण तीन व चार से क्या लिखेंगे बच्चों, हम तीन में देखें एक्स स्टार लेमडा एक्स है, X star lambda X is equal X star lambda bar X. हम इस पूरे को यदि हम ट्रांसफर करें तो लेमडा माइनस लेमडा बार, इस पूरे को X star X is equal zero write कर सकते हैं। अब देखिए चूंकि हमारे पास x not is equal zero है, तब यहां पर कहेंगे एक्स एक्स है ना star into X not is equal zero होगा, तब lambda is equal lambda lambda minus one is equal zero होगा बच्चों, लेमडा बार माइनस है ना, ये हो गया जीरो। अब यहां से आपने क्या पाया, lambda is equal lambda bar. अब देखिए ये संयुग्मी भी लेमडा के बराबर आया, इसका मतलब है ना आइगन मान हमेशा क्या होंगे, वास्तविक होंगे। इस प्रकार इस प्रकार देखिए लेमडा के लेमडा बार लिए हो संयुग्मी, वह भी लेमडा के बराबर आया। इस प्रकार कहेंगे, इस प्रकार है ना, आइगेन मान क्या होते हैं, वास्तविक होते हैं प्यारे बच्चों, वास्तविक होते हैं। ठीक है, चलो तो मुझे उम्मीद है ये आपको 100% समझ में आया होगा। ठीक है, तो चलिए बच्चों नेक्स्ट थ्योरम में चलते हैं। अगला हमारा प्रमेय है, थ्योरम है, किसी एक आव्यूह के आइगेन मान या अभिलाक्षणिक मान इकाई मापांक के होते हैं। अभिलाक्षणिक मान, आइगेन मान किसको कहते हैं, लेमडा। तो लेमडा का मापांक हमको क्या मिलना चाहिए, इकाई मिलना चाहिए। क्या दिया है, मान लो, मान के चलते देखिएगा, ए एक आव्यूह है, क्या है, एक एक आव्यूह है। अब एक एक आव्यूह है तब अर्थात हम क्या कहेंगे एक एक आव्यूह को परिभाषा से A star A is equal कितना होता है, आई। चलो इक्वेशन फर्स्ट ले लो। तब हमें, तब हमें सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि आइगेन मान, आइगेन मान इकाई मापांक के होते हैं। ये देखिएगा, अर्थात क्या सिद्ध करना होगा, ये देखिए मापांक लेमडा इज इक्वल कितना, वन। अब देखिएगा क्या दिया है, मान लेते हैं बच्चों इसके लिए, मान लो लेमडा ए का क्या है, आइगेन मान, ठीक है, तथा एक्स लेमडा के संगत क्या है, आइगेन सदिश है। तब हम परिभाषा से क्या लिखते हैं प्यारे बच्चों, A X is equal lambda X, जानते हो ना। ये हो गया इक्वेशन नंबर फर्स्ट, अच्छा फर्स्ट माने सेकेंड। अब दोनों पक्षों में परावर्ती है ना, समीकरण दो के दोनों पक्षों में क्या लेंगे, परावर्ती संयुग्मी लेने पर, चलो ले लो, तो क्या हो जाएगा, A X star is equal lambda X star. तो बच्चों आपको मालूम है ना कि यदि हम स्टार लगाए हैं तो उल्टे क्रम में राइट करेंगे, तो एक्स स्टार हो जाएगा और ए स्टार हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, इसका होगा एक्स स्टार और यहां पर लेमडा स्टार, और लेमडा स्टार तो जानते हो आप क्या होता है भाई, लेमडा बार होता है।
तो X star A star is equal X star और ये हो जाएगा लेमडा बार। ये समीकरण नंबर ये हो गया तीन। अब समीकरण दो और तीन को गुना कर दो, यानी कैसे गुना करेंगे देखो, समीकरण दो व तीन को, दो व तीन को गुना करने पर क्या पाएंगे आप, ये देखिएगा हमारे पास समीकरण दो क्या है, तीन क्या है, एक्स स्टार ए स्टार, और यहां पर ये देखिएगा ए एक्स है into A X is equal, यहां पर है X star lambda bar is equal, यहां पर है लेमडा एक्स। अब इसको हम क्या राइट कर सकते हैं, एक्स स्टार मैंने राइट कर दिया, इधर ए स्टार ए राइट कर दिया, एक्स इज इक्वल यहां पर हुआ एक्स स्टार, इसको lambda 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 bar lambda, और इस तरीके से हम राइट कर सकते हैं। समीकरण एक में देखो एक ही आव्यूह है, तो मैंने लिखा है A star A is equal I. अब देखो ये हो गया I X is equal X star, ये हो जाएगा लेमडा बार लेमडा, और ये हो गया एक्स। बच्चों आई क्या है, तत्समक है, आई तत्समक है, और तत्समक आव्यूह कहीं से भी निकल जाता है और कहीं भी लग जाता है। तो हमने पाया, या रहने दीजिए I one रख देंगे, कोई बात नहीं, इसको वन रख देंगे। X star X is equal कितना होगा, एक्स स्टार ये हो जाएगा लेमडा बार लेमडा एक्स। अब ट्रांसफर कीजिएगा तो एक्स स्टार एक्स यहां से कॉमन निकालिएगा तो one minus lambda bar lambda is equal कितना, जीरो। ठीक है प्यारे बच्चों, यहां तक समझ में आया? बिल्कुल आया होगा। अब इसके बाद ये देखिएगा x but x not is equal क्या है, x not is equal zero है, तो x star x not is equal zero, तब यहां पर क्या हो जाएगा, one minus lambda bar lambda is equal zero होगा, और lambda bar lambda is equal कितना, वन। आपको मालूम है बच्चों, कॉम्प्लेक्स नंबर में आप जानते हो Z Z bar Z Z bar is equal कितना होता है, मापांक जेड स्क्वायर, वैसे ही यहां पर मापांक लेमडा स्क्वायर इज इक्वल कितना हुआ, वन, और यहां से हमको मिला कितना, वन। तो यही हमको निकालना था प्यारे बच्चों। तो ये आइगन मान यहां पर क्या है, इकाई है। आया समझ में? बिल्कुल आया होगा। तो चलिए अगले थ्योरम में चलते हैं प्यारे बच्चों। अगला थ्योरम क्या है देखिएगा, वर्गसम आव्यूह के आइगन मान शून्य या इकाई होते हैं। अब देखो बच्चों क्या कीजिएगा, यहां पर वर्गसम आव्यूह, अब इसमें मान लेते हैं, मान लो ए, ए क्या है, वर्गसम आव्यूह है। ये देखो, अब वर्गसम आव्यूह मतलब क्या हो गया, A square is equal A, इसको हम मान लेते हैं समीकरण नंबर एक। तब हमें दर्शाना है, क्या दर्शाना है कि आइगेन मान शून्य या क्या होते हैं, इकाई होते हैं। अर्थात हमें लाना होगा लेमडा इज इक्वल जीरो और या फिर कितना वन। ठीक, अब फिर से मान करके चलते हैं कि मान लो लेमडा आव्यूह ए के आइगेन सदिश है, सॉरी आइगन मान है, आइगन सदिश नहीं है, आइगन मान है प्यारे बच्चों, आइगन मान है, तथा एक्स लेमडा के संगत, एक्स लेमडा के संगत आइगन सदिश है, तब परिभाषा से आप क्या राइट कर सकते हैं प्यारे बच्चों, ए एक्स इज इक्वल कितना, लेमडा एक्स। ये हो गया समीकरण नंबर कितना, एक। अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे, समीकरण एक के दोनों पक्षों में ए का पूर्व गुणन करने पर, चलो करो, क्या मिलेगा आपको, A A X is equal A lambda X. अब एक काम कर सकते हो, इसको ए ए और ये एक्स राइट कर सकते हैं और इस लेमडा को बाहर करके मैं ए एक्स राइट कर सकता हूं। ये हो गया ए स्क्वायर एक्स, और यहां पर देखो ए एक्स के जगह मैं लेमडा रखूं तो समीकरण एक से, ये देखो इसको दो माने हैं, समीकरण दो से क्या हो जाएगा, लेमडा एक्स के जगह क्या रख देंगे वापस, लेमडा एक्स, तो हमें मिला A square X is equal lambda square X. अब समीकरण एक में देखो ए स्क्वायर इज इक्वल कितना है, ए, तो A square is equal A है तो ए रख देंगे इसके जगह में। समीकरण एक में आपने लिखा है वर्गसम आव्यूह, तो वर्गसम आव्यूह होता है कब, जब A square is equal A होता है तो ए स्क्वायर के जगह ए रख दिया, एक्स स्क्वायर ये हो गया लेमडा एक्स, ये समीकरण नंबर तीन। अब देखो समीकरण दो देखो, समीकरण तीन देखो, दोनों को एक पक्ष बराबर है तो दूसरे पक्ष भी बराबर होगा क्या, बिल्कुल होगा। तो समीकरण दो व तीन से समीकरण दो व तीन से क्या मिलेगा आपको? आपको मिलेगा लेमडा एक्स इज इक्वल कितना, लेमडा स्क्वायर एक्स। एक साइड बराबर दूसरे साइड भी बराबर। अब हम इस पूरे को lambda minus lambda square x is equal zero write कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो, परंतु एक्स नॉट इज इक्वल क्या है, जीरो है, शून्येतर होता है सदिश जो है। और इस प्रकार lambda minus lambda square is equal zero, lambda common निकालिएगा, one minus lambda is equal zero, lambda is equal zero और लेमडा इज इक्वल वन, अर्थात आइगन मान क्या हो गया, जीरो या वन। यही हमको लेकर आना था। तो मुझे उम्मीद है प्यारे बच्चों मेरा ये क्लास आपको हंड्रेड परसेंट पसंद आएगा और पसंद आ रहा होगा। ठीक है, बस मेरे साथ बने रहें। ठीक है प्यारे बच्चों, आज का क्लास यहीं तक रखेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।